स्टार प्लस के फेमस शो अनुपमा में अनुपमा का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री रुपाली गांगुली की हरकते दर्शकों को इतनी जादा पसंद आती हैं कि दर्शक रुपाली गांगुली के सीरियल में फैन हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि अनुपमा सीरियल में रुपाली की कुछ हरकतों को उनके खुद के पती अश्विन के वर्मा बिलकुल भी पसंद नहीं करते तो आईए बता देते हैं आपको उनकी चार हरकतों के बारे में जो अनुपमा सीरियल में रुपाली गांगुली गौरव खन्ना के कितने close आ गई है जहां पर अनुपमा और अनुज अब एक दूसरे के best friend बन कर शो में एक दूसरे को प्यार भी करने लगे हैं और इसी बढ़ती दोस्ती और friendship की वज़े से रुपाली गांगुली ओफ शूट भी गौरव खन्ना से फोन पर बातचीत करती रहती हैं और उनकी यही बढ़ती friendship वाली हरकतें रुपाली के husband अश्विन के वर्मा को रास नहीं आ रही हैं नमबर दो प्रोड्यूसर्स की हां में हां करना दूसरी बेकार हरकत अश्विन के वर्मा को अपनी पतनी की जो अच्छी नहीं लग रही है वो है शो के प्रोड्यूसर्राजन शाही की हां में हां करना जी हां रुपाली गांगुली अपने शो के प्रोड्यूसर्राजन शाही को इतना जादा मानती हैं कि वो जो भी इन्हें बोलते हैं करने के लिए ये अनुपुमा बन कर वही करने को तयार हो जाती है रुपाली ये नहीं देखती कि रोमैंटिक सीन है या फिर अग्रेसिव सीन है ये चुप चाप राजन शाही की बात मान लेती है और यही हरकत इनके पती को हर बार नागवारा गुजरती ह 3. फाइटिंग करना हर बात पर अनुपुमा बन कर अभिनेत्री रुपाली गांगुली ने घर घर में रहने वाली हर ग्रहणी के अंदर मादुर्गा को जगा दिया है जो गलत के खिलाफ लड़ने के लिए तयार हो जाती है अलग ये हरकत अश्विन के वर्मा को अच्छी लगती है मगर रुपाली का हद से जादा फाइट करना वो भी शो के अंदर इन्हें रास नहीं आता इन्होंने अपनी वाइफ को हर बार समझाया है कि इस तरह के सीन को अवोईड करें क्यूंकि इनका 8 साल का छोटा बच्चा भी है जो अपनी मम्मी का शो देखता है और उ उन्होंने रुपाली की इस हरकत को रोकने के लिए कई बार उन्हें समझाया है पर रुपाली है कि कुछ सुनने को तयार ही नहीं है तो दोस्तों आपको एक्टरस रुपाली गांगुली की ये हरकतें कैसी लगी है आप अपना जवाब हुमें कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें